हेलो दोस्तों, मैं आपका भाई राहुल भी आपको तहे दिल से स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आपका अपना YouTube channel government job maker पर। मेरे दोस्तों, अपने आप पर भरोसा रखें, अपने आप पर भरोसा रखें, क्योंकि यह भरोसा ही आपको लंबा रास्ता तय करा सकता है। यदि आप bpsc Teacher की तैयारी कर रहे हैं तो प्लीज़ अपने आप पर भरोसा रखिए और राहुल भैया के साथ एकदम वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, क्योंकि राहुल भैया आज आपके सामने लेकर के आए हैं डायरेक्शन यानी कि दिशा से बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस, आपके प्रीवियस ईयर से रिलेटेड क्वेश्चंस रहेगा दोस्तों, जो कि आपकी आगामी जो एग्जाम होने वाली है इसमें पक्का पूछेगा ही पूछेगा। एकदम वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। देखिए तो सवाल क्या है कि शुभम अपने घर से पश्चिम की ओर मुख करके पाँच किलोमीटर चलता है, इसके बाद वो अपने बाईं ओर मुड़ करके तीन किलोमीटर चलता है, फिर वह अपने दाईं ओर मुड़ करके नौ किलोमीटर चलता है और अंत में उत्तर की ओर मुंह करके तीन किलोमीटर चलकर अपने मामा के यहाँ पहुंच जाता है। तो बताइए कि शुभम के घर से मामा के घर की सीधी दूरी कितनी होगी। सबसे पहले हम समझेंगे डायरेक्शन के बारे में। तो दोस्तों आपके एग्जाम में जब आ जाएगा सवाल तो आप इस तरह से पार दीजिएगा। ऊपर में हमेशा होता है नॉर्थ यानी कि उत्तर, और नीचे में होता है साउथ यानी कि दक्षिण। इधर होता है आपका दाएं साइड होता है ईस्ट यानी कि पूरब, और बाएं साइड होता है वेस्ट यानी कि पश्चिम। यदि पूछ दे ऐसे इधर का पूछे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका नॉर्थ ईस्ट यानी कि उत्तर पूर्व। यदि पूछ दे इसके बारे में तो ये हो जाएगा आपका नॉर्थ वेस्ट यानी कि उत्तर पश्चिम। यदि इसके बारे में पूछे तो ये हो जाएगा आपका साउथ वेस्ट यानी कि क्या, दक्षिण पश्चिम, और ये हो जाएगा आपका साउथ ईस्ट यानी कि दक्षिण पूर्व। इस तरह से दोस्तों ये होता है डायरेक्शन। सूर्य के पास, सूर्य सूर्योदय जहां पर होता है वहां पर, जैसे कि सूर्योदय हो रहा है, आप सूर्य की तरफ मुंह करके खड़े हो जाइए, ठीक है, तो वो हो जाएगा आपका पूरब। जस्ट पीछे यानी कि आपका जो पीठ जिधर है वो हो जाएगा पश्चिम, और आपका दायां हो जाएगा क्या, दक्षिण, और बायां हो जाएगा उत्तर। ये हुआ आपका डायरेक्शन। तो दोस्तों आते हैं इस सवाल के अनुसार, जैसे जैसे बोलेगा वैसे वैसे हम इसको यहाँ पर सेटअप करते हैं, ठीक है। चलिए, तो क्या बोल रहा है कि शुभम जो है पश्चिम की ओर, यानी कि शुभम मान लीजिए यहाँ पर है, कौन है, शुभम है। यहाँ से शुभम पश्चिम की ओर चला, कितना चला, पश्चिम इधर ना होगा, पश्चिम की ओर चला पांच किलोमीटर चला। फिर बोल रहा है, जब देखिए शुभम ऐसे है, फिर क्या बोल रहा है कि इसके बाद वह अपनी बाईं ओर, जब शुभम ऐसे है तो शुभम का बायां ये हुआ, बाईं ओर मुड़ करके यानी कि ऐसे चलेगा, ठीक है। कितना चल रहा है ऐसे, यानी कि इधर आएगा कितना, तीन किलोमीटर। चलिए तीन किलोमीटर लिख दिया। फिर वह दाईं ओर मुड़कर नौ किलोमीटर चलता है। जब शुभम ऐसे है तो उसका दायां ये हुआ, यानी कि अब फिर ऐसे घूम जाएगा और चलेगा कितना, नौ किलोमीटर। फिर शुभम यहां से ऐसे चला, कितना चला, नौ किलोमीटर चलता है, ठीक है, नौ किलोमीटर चलता है। अंत में वह उत्तर की ओर मुंह करके तीन किलोमीटर चलता है। तो जब शुभम ऐसे चलता है तो उत्तर इसका ऐसे हुआ, यानी कि इधर अब चलेगा, तो कितना चला, तीन किलोमीटर चलता है दोस्तों, तीन किलोमीटर चला, यहां तक आ गया, ठीक है। और चलने के बाद वह मामा के यहाँ आ गया। कहाँ पे आ गया, मामा के घर पर आ गया। अब पूछा है तो बताइए कि क्या शुभम के घर से उसके मामा के घर की सीधी दूरी, तो शुभम का घर यहाँ पर है, मामा का घर यहाँ पर है, तो सीधा दूरी यही ना होगा जी, बस। तो पाँच किलोमीटर ये, ठीक है। और ये देखिए जब यहाँ से यहाँ तक यह नौ है तो ये भी क्या हो जाएगा, नौ किलोमीटर हो जाएगा। इन दोनों को क्या करना है, जोड़ देना है, यानी कि नौ पाँच चौदह किलोमीटर। क्या मिला, चौदह किलोमीटर। देखिए तो किस ऑप्शन में है, तो option number D will be right answer. दोस्तों आते हैं नेक्स्ट सवाल पर। आइए दोस्तों देखिए तो क्वेश्चन नंबर दूसरा बोल रहा है कि सोनी 12 किलोमीटर पश्चिम की ओर यात्रा करती है। सोनी नाम की एक लड़की है जो कि 12 किलोमीटर कहाँ चली, पश्चिम दिशा की ओर, और फिर 3 किलोमीटर दक्षिण की ओर, और फिर 8 किलोमीटर पूरब की ओर क्या करती है, यात्रा करती है। तो बताइए कि वह अपने प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है। फिर वही पूछा है डायरेक्शन से। आइए तो सबसे पहले जैसे जैसे बोल रहा है वैसे वैसे हम काम करते जाएंगे। क्या बोल रहा है कि सोनी 12 किलोमीटर पश्चिम, मान लीजिए जी कि सोनी यहां पर है, सोनी यहां से इधर चल दी, कितना चली, तो 12 किलोमीटर चलिए आ गई, यहां से चल दी 12 किलोमीटर, ठीक है। फिर 3 किलोमीटर दक्षिण, ये पश्चिम चली, यहां से 3 किलोमीटर चली, 3 किलोमीटर चली दक्षिण की ओर, ठीक है, दक्षिण आ गया नीचे। फिर 8 किलोमीटर पूरब, अब यहां से फिर कहां जा रही है, 8 किलोमीटर मानकर चलिए यहां पर आ गई, कितना, 8 किलोमीटर पूरब की ओर ऐसे चलती है, ठीक है, यात्रा करती है। तो बताइए कि वो अपने प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है। यहाँ की यहाँ पर थी सोनी, अभी आई है यहाँ पर, तो यही पूछा है कि प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है। अब बताइए इसको आप कैसे निकालिएगा, गड़बड़ाइए मत दोस्तों। यहां से यहां तक 8 है, तो चलिए यहां से यहां तक भी क्या हो जाएगा, इसको हम थोड़ा सा मिटाते हैं, तो जब ये 8 है तो ये भी क्या हो जाएगा, 8 किलोमीटर हो जाएगा, हो जाएगा। और यहां से यहां तक कितना है, 12 है, तो बाकी यहां पर कितना बचा, 4 किलोमीटर बचा, क्योंकि यहां से यहां तक क्या है, 12 है, 12 किलोमीटर है, ठीक है।
अच्छा, ये यहां से यहां तक क्या है, तीन किलोमीटर, तो ये भी क्या हो जाएगा, तीन किलोमीटर हो जाएगा। ये भी कितना हो जाएगा, तीन किलोमीटर हो जाएगा। हमसे क्या पूछा है, ये पूछा है। तो समकोण त्रिभुज यहां पर क्या बना रहा है, यहां पर बना रहा है समकोण त्रिभुज। ये दिए, ये कितना दिया है, तीन किलोमीटर, ये कितना दिया है, चार किलोमीटर। तो ये क्या होता है, लंब, ये आधार और ये कर्ण, ये क्या होता है, कर्ण होता है। तो एक फॉर्मूला होता है पाइथागोरस प्रमेय का। क्या फॉर्मूला होता है कि कर्ण स्क्वायर इक्वल होता है लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर। ठीक है, चलिए, तो कितना दिया है लंब, तीन, यानी कि तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर कितना हो जाएगा, नौ प्लस सोलह यानी कि पच्चीस। कर्ण स्क्वायर इक्वल पच्चीस, ठीक है। तो क्या हमसे निकालना है, तो कर्ण इक्वल क्या हो जाएगा, तो स्क्वायर जब बराबर के दूसरे साइड जाता है तो रूट चढ़ जाता है, और रूट अंडर पच्चीस का वैल्यू क्या आएगा, पाँच किलोमीटर आएगा। यानी कि प्रारंभिक स्थान से और इस स्थान की दूरी ये क्या मिला, पाँच किलोमीटर मिला, जो कि आपका हो जाएगा सही आंसर। देखते हैं किस ऑप्शन में, तो option number C will be right answer. दोस्तों आते हैं नेक्स्ट सवाल पर। आइए दोस्तों देखिए तो क्वेश्चन नंबर थ्री, एक व्यक्ति पूरब की ओर पांच किलोमीटर जाता है। एक व्यक्ति है जो कि पूरब की ओर कितना जाता है, पांच किलोमीटर जाता है। देखिए इसके बाद वह कहाँ, दक्षिण पश्चिम, ध्यान से देखिएगा, दक्षिण पश्चिम की ओर मुड़ कर मुड़ जाता है और पुनः कितना चलता है, पांच किलोमीटर जाता है। इसके बाद वह फिर उत्तर पश्चिम, उत्तर पश्चिम की ओर मुड़ जाता है और पांच किलोमीटर जाता है। तो बताइए कि वह अपने प्रारंभिक स्थान से किस दिशा में अभी स्थित है, पूरब, उत्तर पूरब, पश्चिम या दक्षिण पूरब। दोस्तों वीडियो को पॉज करके खुद से बनाने की कोशिश जरूर कीजिएगा, क्योंकि एग्जाम आपको देना है, ठीक है। बाकी तो राहुल भी बता ही रहे हैं। चलिए, तो क्या बोल रहा है, जैसे जैसे बोलेगा वैसे वैसे हम कर रहे हैं। सबसे पहले व्यक्ति पूरब की ओर, यानी कि उसका पूरब ये हुआ, ठीक है, ऊपर में होता है उत्तर, तो दाएं में क्या होगा, पूरब। तो यहां से व्यक्ति चला, ठीक है, यहां पर अभी है, और यहां से चला पांच किलोमीटर, पांच किलोमीटर यहां पे आ गया, ठीक है, यहां पर व्यक्ति आ गया पांच किलोमीटर चलकर। अभी व्यक्ति कहां पे आ गया, यहां पर आ गया। इसके बाद वह दक्षिण पश्चिम, तो देखिएगा यहां से ये यहां पर आया है, इस अब यहां से देखेंगे कि इसका दक्षिण पश्चिम क्या होगा, तो यहां से जब देखेंगे तो दक्षिण ये हो जाएगा और पश्चिम ये हो जाएगा, तो दक्षिण पश्चिम क्या होगा, ये हो जाएगा दक्षिण पश्चिम, ठीक है। और यहां पर आया और कितना चला है, यहां भी पांच किलोमीटर चला, ठीक है, पांच किलोमीटर चल करके यहां तक आया। फिर क्या बोल रहा है, इसके बाद उत्तर पश्चिम की ओर, अब देखिए यहां पर आया है वो, ठीक है, अब यहां से वो चलेगा उत्तर पश्चिम, तो यहां से सीधा हो जाएगा उसका उत्तर और पश्चिम हो जाएगा इधर, यानी कि यहाँ से चलेगा ऐसे, ठीक है, ऐसे चलेगा और यहाँ पर आ गया वो, ठीक है। अब ये कितना चला, 5 किलोमीटर यहाँ से भी चला। फिर तो क्या बोल रहा है, तो बताइए कि वह अपने प्रारंभिक स्थान से, अपने प्रारंभिक स्थान से किस दिशा में अभी स्थित है। दोस्तों यहाँ पर वो था, यहाँ से इधर का पूछा है कि प्रारंभिक स्थान से किस दिशा में है, तो यहाँ से इधर जब देखेगा तो क्या मिलेगा, पश्चिम। क्या मिलेगा, पश्चिम मिलेगा, यानी कि प्रारंभिक स्थान से वो किस दिशा में है, पश्चिम दिशा में है। तो देखिए तो किस ऑप्शन में है, तो option number C will be right answer दोस्तों। ये दोस्तों क्वेश्चन नंबर 4, किसी बिंदु से प्रारंभ करते हुए राजू 12 मीटर उत्तर की ओर चलता है, ठीक है, फिर वह दाईं ओर मुड़ जाता है और पुनः 12 मीटर चलता है, पुनः दाईं ओर मुड़ जाता है और 12 मीटर चलता है, यानी कि दो बार वो दायां दायां बार मुड़ा है। इसके बाद बाईं तरफ मुड़ता है और 5 मीटर चलता है। तो बताइए कि प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर और किस दिशा में वह स्थित है। दोस्तों मान लीजिए कि राजू यहाँ पर है, ठीक है, और यहाँ से वो चलना शुरू किया, यहाँ तक आया, कितना 12 मीटर चला उत्तर की ओर। यहाँ से जब ऐसे है तो राजू का दायां ये हो जाएगा, और फिर यहाँ से वो घुमा और कितना चला, 12 मीटर चला, ठीक है, फिर दायां घुमा, क्योंकि दो बार दायां घूमना है, फिर दायां घुमा और कितना चला, तो अब की बार ऐसे घूम जाएगा, तो यहाँ पे आ गया कितना, 12 मीटर। इसके बाद वह बायां, अब जब ऐसे था तो उसका बायां ये हुआ, यानी कि इधर हुआ, अब ऐसे घूम जाएगा, और घूमने के बाद कितना चला, तो 5 किलोमीटर चला, 5 किलोमीटर नहीं मीटर चला, ठीक है। तो बताइए कि प्रारंभिक स्थान से यानी कि इस स्थान से और इसके बीच की दूरी पूछा है और इसका डायरेक्शन पूछा है। तो बस जब यहाँ से यहाँ तक 12 है तो यहाँ से यहाँ की दूरी भी क्या हो जाएगी, 12 मीटर हो जाएगी, और यहाँ से यहाँ की दूरी पूछा है तो दोनों को क्या करेंगे, जोड़ देंगे, तो कितना मिल जाएगा, 17 मीटर। डायरेक्शन देखिए, राजू यहाँ पर था, यहाँ से उत्तर में गया, फिर पूरब में गया, फिर दक्षिण में गया और फिर पूरब में, तो क्या हो जाएगा, पूरब, यहाँ से क्या हो जाएगा, पूरब, यानी कि 17 मीटर पूरब। तो option number A will be right answer. दोस्तों नेक्स्ट सवाल लेते हैं। आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 5, किसी बिंदु P से समीर ने दक्षिण की ओर चलना प्रारंभ किया और वह 40 मीटर चला, वह फिर क्या हुआ, बाईं ओर मुड़ा और क्या किया, 30 मीटर चला और कहाँ पर, बिंदु Q पर पहुंच गया। तो बताइए कि Q की P से न्यूनतम दूरी कितनी है और P से बिंदु Q किस दिशा में है। दोस्तों यहाँ पर है बिंदु P, ठीक है, और यहाँ से ये दक्षिण यानी कि नीचे की ओर कितना चला, 40 मीटर चला। फिर वो जब देखिए ऐसे था, उसका बायां ये हुआ और यानी कि फिर ऐसे मुड़ गया, और मुड़ने के बाद वो कितना चला, 30 मीटर चला, 30 मीटर चला और Q पर पहुंच गया। तो पूछा है कि P से Q की न्यूनतम दूरी क्या है। दोस्तों ये हो गया लंब, ये हो गया आधार, तो हमको क्या निकालना है, कर्ण निकालना है। यानी कि PQ की जब दूरी पूछेगा यानी कि कर्ण पूछेगा तो क्या हो जाएगा, रूट अंडर, ध्यान से देखिएगा क्या मिलेगा, रूट अंडर लंब का स्क्वायर जोड़ आधार का स्क्वायर, यानी कि 40 का स्क्वायर जोड़ तीस का स्क्वायर, तो क्या मिला, सोलह सौ जोड़ नौ सौ रूट में, यानी कि रूट अंडर क्या होगा, पच्चीस सौ, और पच्चीस सौ का वर्गमूल क्या होता है, पचास होता है, यानी कि ये कितना मिला, पचास मीटर पी से क्यू की दूरी मिला। लेकिन यहाँ पर एक चीज और पूछा है किस दिशा में है, तो दोस्तों ये हो गया साउथ, तो ये पी के सामने वाला ये क्या हो जाएगा, ईस्ट हो जाएगा, यानी कि पूरब हो जाएगा। तो साउथ ये हुआ, ईस्ट ये हुआ, तो इन दोनों के बीच में ये क्या बना, साउथ ईस्ट, साउथ ईस्ट यानी कि दक्षिण पूर्व। तो देखिए तो किस ऑप्शन में है, पचास मीटर और दक्षिण पूर्व, तो option number A will be right answer दोस्तों। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको हंड्रेड परसेंट अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए, ठीक है, और दोस्तों तक इस लिंक को शेयर कीजिए। Thank you, धन्यवाद।